दोस्तों, क्या आप shadishuda aurat को देखकर आकर्षित होते हैं या फिर shadishuda aurat को पटाने की सोच रहे हैं? तो आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि shadishuda aurat ko kaise pataye. दोस्तों, shadishuda aurat को देखकर आकर्षित हो जाना पुरुषों के लिए एक प्राकृतिक क्रिया है। अक्सर शादीशुदा महिलाएं औरत या फिर स्त्री पुरुषों की तरफ आकर्षित हो जाती है। अगर shadishuda aurat को आप पटाते हो तो अपने सावधानी बरतनी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि shadishuda aurat के पति को आपकी इस हरकत का पता चल जाता है तो वह आपको बहुत मारेगा। इसलिए shadishuda aurat को पटाते समय सावधानी बरतना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों, हर किसी को shadishuda aurat बहुत अच्छी लगती है, क्योंकि जवान लड़कियों से अच्छी फिगर shadishuda औरतों की होती है। अक्सर हम देखते हैं कि जवान लड़कियों की फिगर इतनी अच्छी नहीं होती है क्योंकि उनकी उम्र कम होती है। shadishuda aurat के शरीर का पूरी तरह से विकास होता है, जिसके कारण shadishuda aurat हर किसी को अच्छी लगती है। इसीलिए बहुत सारे मर्द shadishuda औरतों से दोस्ती करना चाहते हैं। दोस्तों, अगर आपको भी shadishuda औरतों के साथ दोस्ती करनी है तो आपने shadishuda औरतों को पटाने के तरीके अपनाकर उनको दोस्ती के लिए मनाना चाहिए। तो दोस्तों, आज मैं देख आज हम देखेंगे shadishuda औरतों को पटाने के तरीके। किसी स्त्री या पुरुष का शादी के बाद अफेयर रखने के कुछ कारण हो सकते हैं, जैसे कि अपने पति या अपनी पत्नी से पूर्ण रूप से संतुष्ट ना हो पा रहे हो, या फिर दोनों में से कोई भी अपने प्रेमी से शादी करना चाहती थी परंतु किसी कारणवश नहीं कर पाए हो। इसीलिए कुछ महिलाएं या पुरुष शादी के बाद अफेयर या चक्कर में बने रहते हैं। जब किसी इंसान को अधिक पाने की चाहत होती है तो वह इंसान कुछ न कुछ करता है। ठीक इसी तरह से महिलाएं यानी कि shadishuda औरतें होती है, जब औरतों को अधिक चाहिए होता है, जैसे अधिक प्यार, अधिक विश्वास, अधिक मोहब्बत इत्यादि, तो वह किसी गैर मर्द से अफेयर या रिश्ता बनाने की शुरुआत करती है। आप इस तरह के shadishuda औरतों को टारगेट कर सकते हैं। अगर आप ऐसे औरतों को तलाशते हैं कि तो फिर अपनी अफेयर की शुरुआत कर सकते हैं, जैसे उसे देखकर आप मुस्कुरा सकते हैं, उसकी मदद कर सकते हैं इत्यादि करके आप धीरे-धीरे प्रेम संबंध बना सकते हैं। बहुत सारे जवान लड़कों को shadishuda aurat को पटाने का एक्सपीरियंस नहीं होता, इसलिए कई बार जवान लड़के shadishuda aurat को पटाते समय डरते हैं। दोस्तों, shadishuda aurat को पटाते समय बिल्कुल भी ना डरे, क्योंकि shadishuda aurat को पता होता है कि कौन उस पर लाइन मार रहा है। अगर shadishuda aurat को पता चल जाता है कि आप उस पर लाइन मारते हो, तब भी वह आप पर ज़्यादा रिएक्ट नहीं करेगी। बहुत सारी shadishuda औरतें शादी के बाद भी खुश नहीं रहती है, जिसके कारण वह भी किसी न किसी लड़के के साथ रिलेशनशिप में रहने की सोचती है। अक्सर हम देखते हैं कि shadishuda औरतों को उसका पति ज़्यादा प्या-, ज़्यादा प्यार, ज़्यादा मोहब्बत नहीं करता, जिसके कारण shadishuda औरतें हमेशा उनको ऐसा लगता है कि उसका पति कितना गंदा है। उसके मन में हमेशा आता है कि हमारे पति को हमने छोड़ देना चाहिए। दोस्तों, अब आपने ऐसे औरत को पटाना चाहिए जिस औरत को उसके पति को बहुत सारी प्रॉब्लम्स है।
अगर आप ऐसे औरत को पटाओगे तो ऐसी औरत आपको आसानी से पॉजिटिव आंसर देगी। shadishuda औरतों पर जब भी लाइन मारोगे तब औरतों को धीरे धीरे समझने लगेगा कि आप रोज़ उसके घर के सामने आकर उसको लाइन मारते हो। दोस्तों, जब shadishuda aurat को समझ आएगा कि आप उस पर लाइन मार रहे हो, तब shadishuda aurat आपको थोड़ा थोड़ा रिस्पॉन्स देने लगेगी। कई बार लड़कों को लगता है कि औरत जल्द से जल्द रिस्पॉन्स नहीं देती है। दोस्तों, ऐसा बिल्कुल नहीं है। औरत को हमेशा लगता है कि आपको रिस्पॉन्स दे, लेकिन shadishuda aurat को अपने पति से संभल कर आपको पटाना होता है, जिसके कारण औरत आपको तुरंत रिस्पॉन्स नहीं देगी। अगर आप 10 से 15 दिनों तक उस औरत के घर के सामने हर रोज़ जाओगे तो धीरे धीरे औरत भी आपको देखने लगेगी। 10-15 दिनों बाद औरत खुद आपकी राह देखेगी, क्योंकि उस औरत को आपकी आदत हो चुकी होगी। उस औरत को देखते समय आपने हमेशा उस औरत की तरफ ऐसे देखना है जैसे कि औरत को महसूस होगा कि आप उस पर प्यार करते हो। ऐसा करते करते औरत भी आपसे प्यार करने लगेगी। दोस्तों, ये पूरा प्रोसेस बिल्कुल आसान नहीं है, इसीलिए औरत को पटाते समय हमेशा सावधानी बरतें। दोस्तों, हर रिश्ते की शुरुआत बहुत अच्छा होता है, पर अंत कुछ खास नहीं कहा जा सकता। तो आप अगर किसी औरत को पटा रहे हो या फिर पटा चुके हो तो उस औरत से मिलने एक अच्छा मौका देखकर जाए और हर समय और हर जगह उसके पास ना रहे, नहीं तो उसके पति को पता चल सकता है, जो आपके जीवन में दुख ला सकता है। दोस्तों, कुछ लोग अपने अफेयर में इतने खो जाते हैं कि वो ये भी भूल जाती है कि वो औरत किसी और की पत्नी भी है। तो इसलिए आप खुद को थोड़ा सा समय दें, चाहे आपको उनके साथ रहना कितना भी पसंद हो या उनके साथ बिताया आपका हर पल आपको कितना भी कितना भी पसंद हो, आप थोड़ी दूरी ज़रूर बनाए रखें और स्थिति को समझें। सही समय आने पर ही आप उसके पास जाए। अगर आप सिर्फ अपने प्यार में अंधे होकर उसके पीछे पड़ पड़े रहेंगे तो उसका और आपका पकड़े जाना निश्चित है। इसीलिए आप अपने अफेयर में थोड़ा समय या थोड़ा गैप ज़रूर रखें, जिससे आपके पकड़े जाने का खतरा कम हो जाता है।